मैं बेतहाशा सोच सकता हूँ और महसूस कर सकता हूँ और खुद को जहाँ चाहूँ वहाँ जाने दे सकता हूँ। मैं बस हर विचार और भावना के प्रति जागरूक रहता हूँ। अगर आप में बढ़िया संतुलन है तो आप अपने जीवन में हर वो चीज करेंगे जो आप कर सकते हैं। आप इस प्रक्रिया को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इसे सोने से ठीक पहले करते हैं तो ये थोड़ी दूरी बनाने का एक सरल तरीका है।
अगर मैं दिन ठीक से शुरू करता हूँ, शरीर का ख्याल रखता हूँ, अगर बातचीत सही होती है तो मैं किसी भी चीज को संभालने के लिए ज्यादा अनुकूल महसूस करता हूँ। आप क्या करते हैं?
Uh,
वैसे मैं अपनी जिंदगी बेतहाशा जीता हूँ। कोई अनुशासन नहीं। मुझे नहीं पता कि मैं कहाँ सोऊँगा, कहाँ जागूंगा। अगर मुझे दो रात एक ही तकिए पर सोने को मिले तो ये मेरे लिए एक लग्जरी है। मैं हमेशा किसी और जगह पर होता हूँ। तो मेरा कोई अनुशासन नहीं है, सिवाय इसके कि मेरा दिन आमतौर पर 18 से 20 घंटे तक चलता है। थोड़ा धीमा होने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये और गति और वेग पकड़ रहा है।
<laughs>
लेकिन क्योंकि मैंने खुद को इस तरह से बनाया है कि मेरे अलावा कोई भी ये तय नहीं कर सकता कि मेरे अंदर क्या होता है, तो कोई भी मुझे हताश नहीं कर सकता, कोई भी मुझे नाखुश या क्रोधित नहीं कर सकता। तो अगर वो दो बजे रात को भी जगाकर मुझसे पूछते हैं, मुझे कोई समस्या नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पहली बात तो यह कि मैंने बहुत पहले तय कर लिया था। पता है, अपने जीवन में मैंने कभी नौकरी के लिए आवेदन नहीं किया, नहीं मैं किसी नौकरी के लिए इंटरव्यू देने गया या नौकरी के बारे में सोचा भी नहीं। हमेशा मेरे परिवार को चिंता रहती थी, तुम कैसे अपना जीवन चलाओगे? मैंने कहा, मुझे नहीं पता, मुझे बस इतना पता है, अगर कुछ काम नहीं किया तो मैं चल दूंगा। जानते हैं, दक्षिण भारत के जंगलों में मैंने अकेले कई सप्ताह बिताए हैं। मैंने वहां जीवित रहना सीखा है। तो मैंने कहा, अगर कुछ काम नहीं करेगा तो मैं जंगल चला जाऊंगा। आप मुझे नहीं देखेंगे, लेकिन मैं जीवित रहूंगा। ये मत सोचिएगा कि मैं मर जाऊंगा, मैं जीना जानता हूं। तो
So, I don't see
मैं गतिविधियों को और लोगों को, चुनौतियों और बाधाओं को
impediments.
असल में किसी भी तरह से मुझे परेशान करने वाली चीजों की तरह नहीं देखता। बात बस इतनी है कि कुछ चीजें आपके काम को बेहतर बनाती हैं और कुछ चीजें काम में बाधा डालती हैं। तो मैं चीजों को उस संदर्भ में देखता हूं, बस इतना ही। मैं कभी भी किसी गतिविधि या किसी व्यक्ति को किसी ऐसे रूप में नहीं देखता जो मेरा जीवन बना सकता है या बिगाड़ सकता है, क्योंकि मैंने अपने जीवन को अपने हाथों में लेकर रखा है, पूरी तरह से।
Absolutely.
या दूसरे शब्दों में, मैं अपने भीतर होने वाले हर विचार और भावना के प्रति जागरूक हूँ। तो मैं बेतहाशा सोच सकता हूँ और महसूस कर सकता हूँ और खुद को जहाँ चाहूँ वहाँ जाने दे सकता हूँ, क्योंकि ये सिर्फ़ वैसे हो रहा है जैसे मैं चाहता हूँ। मुझे लगता है कि ये आपको भी करना चाहिए, जैसा कि मैंने पहले कहा।
If you create a little distance,
अगर आप थोड़ी दूरी बनाते हैं तो आप देखेंगे कि आप इसके काम करने की पूरी प्रणाली समझ जाएँगे। अगर आप इसमें फंसे हुए हैं तो ऐसा लगता है कि ये बहुत ही जटिल मामला है। ये जटिल नहीं है। बात बस इतनी है कि लोग इसे अपने भीतर जटिल बना रहे हैं। और जहाँ तक विचारवान होने की बात है तो नहीं, मैं किसी चीज़ को लेकर सोच विचार नहीं करता। मैं आमतौर पर विचार शून्य रहता हूँ। हाँ, मेरे मन में एक विचार, हाँ, मेरे मन में एक भी विचार नहीं चलता। जब मैं सड़क पर चलता हूँ तो मुझे कोई जानकारी या ज्ञान नहीं होता। मैं बस ऐसे चलता हूँ जैसे मैं पाँच साल का बच्चा हूँ, बस खुशी से, हर चीज़ को देखता हुआ। चाहे कोई चिड़िया हो या तितली, आदमी हो या औरत, मैं हर चीज़ को ध्यान से देखता हूँ। किसी इरादे से नहीं, बस यूँ ही, क्योंकि मेरे पास आँखें हैं तो मुझे वो सब देखना चाहिए जो मैं देख सकता हूँ। तो अगर आप में आंतरिक और बाहरी दोनों स्तरों पर ध्यान देने की एकाग्रता है तो मुझे नहीं लगता कि आपको इस बात से संघर्ष करना होगा कि कौन आपको परेशान करेगा, क्या आपको परेशान करेगा, क्या आपको विचलित करेगा। नहीं, देखिए, संतुलन, आंतरिक संतुलन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। आपके पास बुद्धिमत्ता हो सकती है, आपके पास प्रतिभा हो सकती है, आपके पास क्षमता हो सकती है, आपके पास कई चीज़ें हो सकती हैं। आपके पास बहुत सारी संपत्ति भी हो सकती है, लेकिन अगर संतुलन नहीं होगा तो ये सभी चीज़ें आपके खिलाफ हो जाएँगी। आपकी अपनी बुद्धि आपके खिलाफ हो जाएगी, आपकी संपत्ति आपके खिलाफ हो जाएगी, आपके रिश्ते आपके खिलाफ हो जाएँगे, हर चीज़ आपके खिलाफ हो जाएगी। सबसे बढ़कर है संतुलन। मैं अच्छी तरह से संतुलित हूँ। आप जानते हैं, मैं अटलांटा तक मोटरसाइकिल चलाकर आया था। मोटरसाइकिल पर वापस भी जाऊँगा। मैं सत्तर की ओर बढ़ रहा हूँ, लेकिन मैं अभी भी मोटरसाइकिल चलाता हूँ, क्योंकि संतुलन है। आंतरिक और बाहरी दोनों स्तरों पर संतुलन है। ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप संतुलित हैं तो आपके पास जो कुछ भी है, आपकी बुद्धि, आपकी क्षमताएँ, आपकी प्रतिभा स्वाभाविक रूप से सर्वोच्च संभव अभिव्यक्ति पाएँगी। या दूसरे शब्दों में, अगर आप अच्छे से संतुलित हैं तो आप हर वो चीज़ करेंगे जो आप अपने जीवन में कर सकते हैं। जो आप नहीं कर सकते, वो आप वैसे भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप संतुलित नहीं हैं तो आप जो कर सकते हैं उसे भी नहीं करेंगे। अपने जीवन में अगर आप वो नहीं करते जो आप नहीं कर सकते तो कोई समस्या नहीं है। पर अगर आप वो नहीं कर सकते जो आप कर सकते हैं तो आप एक आपदा हैं।
मेरी कामना और मेरा आशीर्वाद है कि आप ऐसी आपदा ना बने। तो एक सरल प्रक्रिया है।
So, there is a simple process.
आप इस प्रक्रिया को डाउनलोड कर सकते हैं।
You can download twelve to it's Initially, you listen to it and do it time.
आप इसे दिन में 12-15 मिनट कर सकते हैं। इसे ईशा क्रिया कहते हैं। शुरुआत में कुछ दिनों तक आप इसे सुनकर करते हैं। ये कुछ समय तक निर्देशित होता है। इसे मान लीजिए अगर आप पंद्रह दिन या एक महीने तक सुनकर करते हैं, उसके बाद आप इसे बिना किसी मार्गदर्शन के भी कर सकते हैं।
Do it
आप इसे खुद से कर सकते हैं।
every day.
हर दिन बस खुद को याद दिलाते रहें और अपनी सांस को उससे जोड़ते रहें। खासकर अगर आप इसे सोने से ठीक पहले करते हैं तो ये थोड़ी दूरी बनाने का एक सरल तरीका है, आपके और आपके शरीर के बीच, आपके और आपकी मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया के बीच।